आप सभी का स्वागत है दोस्तो चैनल रन भूमी मैंट्स में दोस्तो रन भूमी मैंट्स के परिवार में आपका हारदी का भी नंदन करता हूँ दोस्तों आज का जो ये टॉपिक है जो वीडियो में बना रहा हूं वो बहुत ही बहतरीम टॉपिक से है क्यूंकि दोस्तों इससे आरारगी और S.S.C. के लगबग हर परिच्छा में इस टाइप का पुछा जा रहा है दोस्तों तो मैं उमीद करता हूं कि आपको ये वीडिय इसमें बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं अजकर दोस्तों तो देखें दोस्तों कुस्टन नंबर वन जैसा कि आप देख पा रहे हैं कहा गया है तीन सो तक अठारा से विभाजित कुल कितनी संख्याएं होंगी तो मेरे बच्चों देखो बहुत ही जबर्दस ट्रिक है तीन सो तक की संख्या निकालनी है कि आपका तीन सो तक कुल कितनी ऐसे संख्याएं जो अठारा से विभाजित होगी तो अठारा से विभाजित होने के लिए हमें क्या करना देखिए तीन सो तक शुरवाती रेंज कुछ नहीं दिया है सीधे कहा गया तीन सो तक तो आप क्य हमें सिर्फ देखना कि पूर्णता विभाजित कित्री बार में हो रहा है आप मानलेजी जैसे में 18 सते लेता तो यहां साथ बार में लेता तो यहां 300 जो हमारी पास जो संक्या पचिती 120 उससे वह उपर हो जा रहा है तो नहीं चलेगा मेरे दोस्तों इसलिए हमने क्या लिए 18 चके लिए 108 अब देखिए दोस्तों तो अब फिर से इस बच गया तो अब 18 से भाग नहीं जाएगा तो हमें क्या करना बस यहीं जो पूर्णता विभाजित होने वाली जो हमें भागफल जो निला है यहीं हमारा जवाब हो जाएगा यानि 300 तक 18 से विभाजित होने वाली पुल कितनी ऐसी संख्या है दोस्तों तो हमारा जवाब हो जाएगा सोला एकदम वीडियो को सुरू से अंतक देखना मेरे बच्चों बहुत ही जबरदस्त होने वाला आज के वीडियो एकदम बेसिक से आपको हाई लेवल तक के कुश्चिन तक पहुंचाओंगा दोस्तों तो उमीद करता हूँ आप सभी इसे भरपूर प्यार देंगे तो आईए दोस्तों क्वेश्चन नमबर टू स्क्रीन पर है आपके सामने कहा गया है कि पांच सो से एक हजार तक में नौ से विभाजित होने वाली कुल कितनी संक्या हैं तो मेरे बच्चों बहुत ही जबरद करनाया है कि यानि कि मेरे बच्चों एक हजार तक यान इंके बीच में नहीं चाहँकर है यहां संक्या भी होगा हजार वाली जिसनक एक हजार टुर्षा – तक तक रहेगा याद रखिएगा एक हजार तक तो आपको क्या करना है मेरे बच्चों एक हजार तक कहा जाएगा तो आप पहले वाली संख्या में से एक माइनस कर दीजिए अगई बात समझ में बस आपको और कुछ भी ज़वरोत नहीं है किसी भी ट्रिक या किसी भी और सब्सक्राइब देखें 500 से एक हजार तक में नौ से विभाजित होने वाली कुल कितनी संख्या है तो हमने लिखा पहले 500 और आखरी लिमिट लिखा से 1,500 से एक हजार तक तक जब रहेगा दोस्टों तो पहले वाली संख्या में एक घटा देना अबह इसे अपी ध्याम दखेंए से किस्त्ने से डिवाइड करना है से सुछ निकाल दीजिए का बलाका निकाल दीजिए घपाण से माहरू तो कितना हो जाएगा मेरे भाई 499 अब 9 से चलिए मैं इसे कटाता हूं तो देखो 9 पचे 45 चार बच गया फिर 9 आ गया तो उचास हो गया फिर 9 पचे 45 अब सेज जो बचा अगर भाग नहीं जा रहा है तो रुक जाएए यही राउंड फिगर ही आपका क्या हो जाएगा नौ से कटने वाली कुल संख्या होगी 500 तक में अब देखो मेरे भाई एक हजार को नौ से डिवाइड करो तो कितना जाएगा मेरे भाई नौ एक के नौ दस आ गया फिर नौ फिर दस आगया नौ एक के नौ तो देखो कुल कितनी संख्या आ गई कुल 111 संख्या आ गई 9 से डिवाइड करने को अब कहा जा रहा है 500 से 1000 तक में 9 से विवाजित होने वाली कुल कितनी संख्या है तो बस अब इहें ही आपको सिंपली माइनस कर देना है तो देको 111 में से 55 घटाईए तो कितना आ जाएगा 56 तो यही आपके प्रश्म का जवा हो गया कि कुल 56 संख्याए ऐसी होंगी जो 500 से 1000 तक है जो 9 से पूर्णता विवाजित होगी आगई बात समझ में दोस्तों कितना जबरदस्त ट्रिक है यह था थोड़ा अब उससे एक लेवल हमने हाई किया अब धीरे धीरे हम लोग लेवल को हाई करेंगे दोस्तों तो सतर क्राइए का कॉफी पेंसिल पेपर पेन लेकर के बैठिये का दोस्तों नोट करते जाएगा ऐसा मज़ेदार कंसेट्ट और कहीं नहीं मिलेगा सिवाए रणभूमी मैट्स के तो देखिए दोस्तों अब अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीम पर बहुत ही जबरदस्त है अच्छे से देखना कहा गया है पांसो तथा पंदरा सो के बीच सोला से विभाजित होने वाली कुल कितनी संख्या है अब मेरे बच्चों देखिए इस क्वेश्चन में एक नया वर्ड सामील हो गया है अभी मैंने बताया था 500 से 1500 सो तक मगर अब यहां पर एक नया वर्ड आ गया है भीच तो अब हमें क्या करना है तो पहले प्रोसेस में लिग देता हूं पहले आप लिखिए छोटी संख्या पांसो और आखरी लिमिट लिखिए 1500 और जब बीच कहेग संख्या में से एक घटा देना है क्योंकि यह 1500 कर देंगे समझ में क्या हमने इस किया इसे भी वाजित करना है सोला से हमने यहां कर दिया माइनस यहां भी आंगे क्या करना सोला से वी वाजित करना तो इसे जरा घटालो भाईया तो यहां तो देखिए वह अगर मैं इसे दूँटे कि कितना होगा सोला तीया अरतालीस दो बचा फिर एक ही बार में जाएगा वी सोगया तो सोला एककम सोला यही राउंड फिकर हो गया थ्रटीवन आपको से जब भाग नहीं जाएगा इससे तो आपको से से कोई मतलब नहीं अब दे से भाग अगर मैं दूँ तो सोला तीया अरतालीस सोला चोंके चौंसर तो चौंसर ज्यादा हो जाएगा तो देखिए यह भी हो गया आपका 93 अब कुछ नहीं करना हमें सिंपली इंदोनों को माइनस कर देना तो तीन में से एक गए दो नों में से तीन गए 6 यानि कुल कित संख्या है तो 62 संख्या है आगे समझ में बात दोस्तों पिछले बार आरवी गुरूप डी आरवी एंटीपीसी स्टेज वान स्टेज टू स्टेज टू एससी सी एचसल में भर दिया था दोस्तों हर सेट में ऐसा कोस्टन इसलिए मैं आपको यह वीडियो बना रहा हूं त तो बहुत धुमाधार वीडियो होने वाला है दोस्तों तो पने रहिएगा वीडियो में सुरू से अंतक तो देखिए मेरे बच्चों आ गया है अगला कोस्टन स्क्रीन पर आपके सामने कहा गया है कि 500 तदा 1300 के वीच कितनी ऐसी संख्याएं हैं जो कि दो तीन तदा 5 से पूनता विवाजित होंगी तो मेरे बच्चों देखिए पूनता विवाजित होंगी कि से 2 3 और 5 से तो सबसे पहले हमें क्या करना है दो तीन 5 का NCM ले लेना है लोसों ले लेना है और वो कितना होगा 5 तिया 15 15 तुरी तीस यानी कि अगर संख्या है तीस से कंडेगी तो इस ता मादलब वह दो से वे कटेगी जए सबीक विकिण आके बिक यह तो कंचेट्ट मेरे लोस्वं व्शु में आपको आलरीडी सिपा दिया है तो देखिए दोस्तों कहा गया दोनों पूराख ऑगर मैं 30 से डिवाइड करूं तो पुल्पुर्ण भाख içश तो संख्या होगी उनका अंतर ही तो होगा जो इन से पुंता कटेगा आगई बात समझ में देखो मैं अगर इसे भाग देता हूं तो देखो 16 138 तालीस वार में जा रहा है पूंता पूंता नहीं कट रहा है से थे मतलब नहीं अब देखो तीन से कटाओ तो देखो तीन चौके बारा एक सो बीस हो गया यहां नौ बज गया नौ पर नौ निम्यानवे तो तीस तीन निम्यानवे यानि 43 राउंड फिगर में अब देखो इसे अगर में घटा दू तो कितना हो जाएगा तेरह में से छे गए हो गए साथ तीन में से गए दो यानि 27 तो यह 27 आपके पुस्टन का जवाब हो गया कि 500 से तेरह सो के बीच में कुल 27 ऐसे संक्या होंगी जो दो तीन और पांच से पूरता विवाजित होंगी अब मज़ा आ रहा है दोस्तों देखो हर कुस्टन भी देखी रखका है और जहां थोड़ी बहुत चेंजेश आईजी वो मैं बिलकुल आपको बताते चलूंगा तो देखिए दोस्तों अगला कुस्टन स्क्रीन पर हाजीर है देखे का गया को दोस्तों वैसा ही एक क्वेस्टन है आई थोड़ा ऐसे फास्ट कल्कूलिशन करके दिखाता हमों कि 200 तता 500 के बीच कितनी है जो चार तता 5 से पुरूंता विवाजित होगी तो फिर देखिए यहां पर कह दिया गया है क्या दोस्तों बीच में तो बीच यानि आखिर वाले संख्या से एक गटाना है तो देखो हमने यहां लिग दिया 200 यहां लिग दिया 500 च अब आप इसे कट आईए तो देखिए दोस्तों कितना हो जाएगा 20 दूना 40 हो गया 9 बचा पी यानि नियान बे तो 20-84 बीच पचे सो यानि 24 यानि 24 बार में ही जाएगा अब देखिए 24 में से 10 गटा दीजे कितना हो जाएगा 14 तो देखिए यही आपके क्वेश्चन का ज पांगे एकदम स्क्रीम पर बिल्कुल नए तरीके का कोश्चन जो पिछले बार भी पूछा गया था अब तो बिल्कुल आपको हर एक्जाम में ऐसा ही कोश्चन मिलेगा जैके कहा गया 200 तता 300 के बीच देखिए बीच कहा गया 200 तता 300 के बीच कितनी ऐसी संख्या हैं जो 5 स पूंता विबाजित नहीं होंगी इसस का उल्टा को शनal की 265 नहीं होगी तो मेरे वतच hybrid अभार मीरे औरुकि एससे बनाएं तो आए मैं अब भूल जाए कि नहींल zo आप simply निकाले कि कितनी ऐसे संध्या होंगी जो पांच से पूंता विवाजित होगी यह पहले हम लोग यह निकालते हैं उसके बाद आगे का इस्टप मैं आपको समझाता हूं तो देखिए नहीं को भूल जाइए पहले देखिए 200 और यह 300 के बीच का आगया बीच का आगया यानि आखिर वाले में से एक घटा देना है और दोनों को किस से डिवाइड करना है पांच से तो देखिए हमने पांच से डिवाइड कर दिया अब आई हम लोग निकाल लेते तो देखिए यह हो गया पांच चौके 20 यानि 40 हो गया यहां पर और यहां जारा देखिए 299 हो जाएगा तो पचे 25 चार पर नो उन्चास फिर पांच नवा 45 यानि 59 तो कुल कितनी ऐसी संख्या हो जाएगी मेरे दोस्तों यानि 19 तो यह तो हमें पता चल गया कि 200 से 300 के बीच में कुल 19 से संख्या है जो पांच से पूनता विभाजित होगी थ्यान से सुनिएगा मेरी ब संख्याला है मगर यहां पॉस्टें में थोड़ा नया पना गया है कि पूचा जारा कि पूर्णता विभाजित नहीं होगी तर ऐसी संख्या को निकालने के लिए एक जबरतस ट्रिक है त्यान दीजिएगा सबसे पहले क्या करी जो दी गई संख्या हैं उनके बीच का अंतर आपको निकालना होगा कि 200 से 300 के बीच में कुल कितनी संख्या है तो देखो वहिया 200 से 300 को घटा दो यानि हमें डिफरेंस निकालना है मेरे बच्चों अंतर निकालना है तो 200 में से 300 गया तो कितना हो गया एक सो अब मेरे बच्चों ध्यान दीजिएगा जब भी आपको बीच कहा जाए क्या कहा जाए मेरे दोस्तों बीच जब भी कहा जाएगा और नहीं वाला कॉश्च्टन लगेगा तो आपको इसमें से एक और घटाना है क्यूंकि 200 से 300 के बीच में कहा गया 300 वा वाला जो संक आपको एक जोड़ देना है आगई बात समझके समझ में आ गई तो देखिया हमने पहले यहां क्या किया डिफरेंस निकाला डिफरेंस हो गया 200 और तीन सो का डिफरेंस हो गया 100 और जब आपको बीच में कहा जाए तो आप याद रखें तो देखेंगे दोस्तों तो कहा गया है यहापर 200 तदा 300 के बीच कितनी ऐसी संक्या है जो 5 से पूनतर विवाजित नहीं होगी तो हमने निकाला पहले कि 19 ऐसी संक्या होगी जो 5 से पूनतर विवाजित होगी अब को क्या करना है बीच वाला कोस्टन कहा गया बीच तो आपको बीच वाला फॉर्मूला लगाना है यानि डिफरेंस माइनस वन तो देखेंगे डिफरेंस कितना है वही हंडेड निकाला हमने तो हंडेड में से एक घटा दो यानि 99 कुल ऐसी संक्या है जो कटेगी और जो नहीं भी कटेगी य कटने वाली आगई बात समझने तो देखो असी असी संख्याय हो जाएंगी मेरे बच्चों जो 200 और 300 के बीच में हैं जो पांच से पूंता विभाजित नहीं होगी आगया कंसर्ट क्लियर दोस्तों तो चलिए इसमें क्या बात है डरने की इसमें अगर जीन बच्चों को न करने वाली कुल कितनी संख्या है यह से नहीं विभाजित होने वाली कुल कितनी संख्या है तो मेरे बच्चों सबसे पहले मैंने अभी शब बता हैं नहीं बोल जाओ उसे पहले यह निकालो की गया है तो पहले वाले को माइनस करना है तो आपको यूस्टू हो गया याद हो गया और जब बीच कहा जाएगा तो अंतिम वाले में गटा देना है तो यहां देको 99 हो गया तो 6 से डिवाइड करो तो 16 चके 96 यानि 16 बार में पूर्णता कटेगा और यहां 6 35 30 और यह 0 यानि 50 तो अब मेरे बच्चों कितना आगया माइनस करो दोनों को तो जारा में दोनों को बटाओं तो कितना हो जाएगा 34 हो जाएगा तीनी 30 40 और शेचर दस पचास यहरी 34 ऐसी संक्या होंगे 100 से 300 के बीच में जो 6 से पूर्णता विभाजित होगी पूर्णता विभाजित होगी कि मेरे बच्चों अब अगर आप से पूछा गया कि जो भी वाजित नहीं होगी जो भी भाजित नहीं होगी तो आइक पहले हम ऑन्येंदोंका rsummंब कढ़ते कि लिवाजित-छाहरं निकलते हैं तो द फिरेंस कितना रहा है मेरे बच्चों इतनी 25 mooi औरम धूर्धर संक्या निकालना तो तक का फॉर्मुला क्या था टीफरेंस प्लस वन यानि डिफरेंस 200 है और प्लस वन कर दो यानि 201 संक्या है इसमें से 34 संक्या है जो 6 से कट रही है तो 34 को अगर मैं माइनस कर दूं यहां तो जो बचेगा वही तो संक्या 6 से नहीं कटेगी साथ 9 में से 361 यानि 167 ऐसी संक्या होंगी जो 100 तथा 300 के बीच में है और 6 से पूर्णता विवाजित नहीं होगी तो याद रखना नहीं होगी उसमें भी आपको पहले है कि तक कहा है तो एड कर दो एक और अगर कई गया है तो डिफरेंस में एक घाटा दो और फिर इसको इससे घाटा दो आगवाद समझ में दोस्तों आइओं आपको मज़ा आया होगा आओ अब एक आखरी में एक और ताइब का पूस्चन रहे है जो बिल्कुल परिच्छा में आजकर पूचा जा रहा है हम लोग उसे भी देख लेते हैं तो आईए दोस्तों अब हम लोग चलते हैं अगले टाइप के क्यों के जो इस पर आपके बिल्कुल सामने हैं बहुत ही धुआदार सवाल है परिक्षा में पूचा जा रहा है कहा गया है पचास से एक सो पचास के बीच कितनी ऐसी संख्या हैं जिने साथ से भाग देने पर सदा तीन से बचे तो बहुत ही जबरदस्त है आप भूल जाओ से हमें सिर्फ इतना देखना है कि को इसे निकालते हैं और बीच कहा गया है तो आखिर वाले में गटा देना है तो चलिए इसे गटाते हैं सब्सक्राइद शांव फिगर आ गया यहां फौटीन न हो दो तो साथ दुनी 14 कड़िया साथी के साथ एक्कीस आ गया घटा दीई साथ से पुन्ता विभाजित होंगी तो देखिए आप कहा गया कि कितनी ऐसी संध्या होगी जिन्म बाहग देने पर लतीन सेज बचे तो सेस कुचे तो भी वही होगा पांच सेस बचे तो भी वही होगा मगर मेरे बच्चों सिर्फ और सिर्फ आपको लाश्ट एक संक्या चेक कर लेना है क्यूंकि यहां पर बहुत ही जबर्दस चीज में समझाने जा रहा हूं कि जैसे 14 हमारा आगया कि साथ से पुन्ता विभाज विभाजित होगी तो 14 संक्या ऐसी होगी ना जीओ जी से भाग देने पर तीन ही सेस बचेगा अब ही बात समझ में यह तो ट्रिक समझ में आगया मगर सिर्फ लाश्ट वाली एक संक्या को चेक कर लो चलो 150 आपके बीच में 150 के बीच में कहा जा रहा है तो 150 के पहले तो 150 के एक सोपचास के बीच में कहा गया है तक नहीं कहा गया है एक सो पच्चास के बीच कहा गया यानि एक सो पच्चास से संख्या छोटी होगी मगर लाश्ट जो संख्या आपको इसमें काउंट हुआ है जो साथ से पूरता विभाजीत हो रहा है उसमें अगर आप सेस्तीन जो बजना चाहिए वो अगर में जोड़ो तो डेड़ सो हो जा तेरह ऐसी संख्या होंगी जो पचास से डेड़ सो के बीच में साथ से विवाजित करने पर सदा तीन सेस्ते यह कंसर्ट क्लियर है ना दोस्तों तो आई होब आपको मज़ा आया होगा दोस्तों आईए एक कोश्चन में आपको और दिखा देता हूं तो देखिए दोस्तों बहुत ही जबरदस्थ है सौसे दोसों के भी छे से भाग करने पर चार सेस्व देने वाली कुल कितनी संक्या है तो आईए हम लोग अपर और लिमिट लिख लेते हैं चाल जेसे भाग देना है तो चेसर भाग दे देते हैं बीच कहा गया तो आखिर तो मुझे था सब्सक्राइब तो आभए देने पर चार से इसने बसी संप्यादधना किवाल आज़िवाला को चीकर लो कि 6 से क्या क strongest चारक कर चेगए कोड़ करो कि यह लिमिट को सक्रोच कर क्रोंगी क्लिए​ dynasty जो हम एक है धी कोढ़ गया दो इस्में गूसी आम गते हो तो इसमें से एक संख्या घटा देना है तो यानि सही जवाब क्या हो जाएगा सोला ऐसे संख्या होंगी जो सो और दोसों के बीच में होंगी जिसे छे से भाज देने पर चार सेज बचता है आगई बात समझ में मेरे बच्चों तो चलिए दोस्तों अगर मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा भेव सारा प्यार दीजिएगा मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों जैहिंद जैभारत